हाय, कैसे हो आप सब। तो थोड़ी देर पहले नीतू सिस्टर की वीडियो आई है और सबसे पहले वीडियो में उन्होंने सरिता सिस्टर से माफ़ी मांगे और उन्होंने बहुत सारी बातें की है जो कि सुन के लगा कि इंसान कितना मजबूर रहता है कि सच का साथ एक टाइम पे नहीं दे पाता है और जब दुनिया देखती है कि बंदा इसका नहीं इसका साथ दे रहा है तो सच किस तरह से झूठ में तब्दील हो जाता है, सच झूठ किस तरह से नजर आता है। अ, नीतू सिस्टर ने ये बताया कि उनका बहुत मन था सरिता का साथ देने का और उन्होंने हाथ जोड़ के सरिता से माफ़ी मांगे है और बोले हैं कि वो सच्ची थी, वो सही थी, वो हक पे थी और हमारे से गलती हुई, हमने साथ नहीं दिया। गलती नहीं बल्कि अपने आप को इसने बताई कि ये मजबूर थी और मजबूर किस लिए थी आप सभी को पता है, क्योंकि नीतू ने कल वीडियो डाली है जिसके ऊपर नीतू ने बोली है कि वॉइस के वजह से उसको ब्लैकमेल किया जा रहा था और वो वजह से वो सच का साथ नहीं दे पा रही थी, वो कुछ नहीं बोल पा रही थी, वो मुंह बंद करके रखी थी। मुंह बंद करने के पीछे रीज़न सिर्फ और सिर्फ वॉइस की ब्लैकमेलिंग थी। और आज ये आके सरिता से माफ़ी मांग रही है कि सरिता सच लेकर आई थी और उसने ये भी बोली थी सरिता ने कि दोस्ती में मेरा साथ मत दो लेकिन सच के साथ खड़े रहो, जो सच है उसके लिए आवाज़ उठाओ। लेकिन किसी ने भी उसको सपोर्ट नहीं किया और उसको बहुत ट्रोल किया गया, बहुत गंदा किया गया। और आज देखो कि वो तो चलो चुप हो गई थी, लेकिन आज वही भाई बहन मिलके इतने सारों को गंदा कर रहे हैं कि आज जाके वो सरिता सच्ची साबित हुई। इसको बोलते हैं सच की जीत। और बहुत अच्छा लगा नीतू को देख के कि उसने अपनी गलती मानते हुए माफ़ी मांगी। माफ़ी मांगना बड़ा दिल होता है और हिम्मत चाहिए माफ़ी मांगने के लिए, और नीतू ने माफ़ी मांगी, इसका बहुत अच्छा इफेक्ट पड़ेगा इसके सपोर्टरों के ऊपर, सब्सक्राइबरों के ऊपर। बाकी नीतू ने यह भी कहा कि जो उनके हस्बैंड है उन्होंने इसको एक बात बोले थे कि जो हमारे साथ वो हुआ है वो आपके साथ में भी होगा, और देखो उनकी बातें सच्ची साबित हो गई ना। और नीतू ने यह भी बोली कि अगर वो टाइम पे मैं मुंह खोलती तो या इधर की या उधर की, मतलब उसकी पर्सनल लाइफ पे बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ता, उसकी ज़िंदगी बर्बाद हो जाती, इस तरह से उसने हिंट दी। ओ एम जी, नीतू सिस्टर ने जब ये बात बोली ना तो मुझे शौक लगा। कौन सी बात? कि वो भाई ने जिसने इसको बहन बनाया था नीतू को, उसने लाइव में तो बोला ही बोला कि रिश्ता ख़त्म करते हैं, आने का नहीं, हमारे से रिश्ता नहीं रखने का, लेकिन बाद में इसके देवर के साथ में भी उसने ये सारी बातें किया कि अपनी भाभी को हमारे से दूर रखो, उसको बोलो हमारे घर पे आने की ज़रूरत नहीं है, हमसे रिश्ता रखने की ज़रूरत नहीं है। मतलब कितने गिरे हुए लोग हैं। और फिर नीतू ने ये बताया कि यहाँ तलक के भी ठीक था, मुझे लगा कि चलो ठीक है गुस्से में बोल दिया होगा, लेकिन फिर नीतू को उसकी फैमिली ने, उसके हस्बैंड ने तलक के ये बोल दिए या तो वो फैमिली से रिश्ता रखो या हमारे से रिश्ता रखो। और हस्बैंड ने तो यहाँ तलक के ये बोल दिया कि नीतू अगर उस फैमिली से रिश्ता रखोगी तो मेरे से अलग हो जाओ, मेरे से डिवोर्स ले लो। ये छोटी बात नहीं है, ये बहुत बड़ी बात है।
जो कि नीतू ने बहुत सही फैसला किया कि मेरी फैमिली चाहिए मुझे, मेरे परिवार चले वाले चाहिए, मेरे हस्बैंड चाहिए, ना कि वो गंदी फैमिली। और नीतू ने आके खुद से रिश्ता ख़त्म की और बोली कि ना ही मैं आप लोगों की ज़िंदगी में कभी आऊँगी, ना आपके घर में आऊँगी और ना मेरा आपसे कोई वास्ता है। मतलब कि दोस्ती में नीतू को फैमिली या फ्रेंड, वो फ्रेंड जो उसको इतना गंदा करवाए, उसको गालियां खिलवाए, उसको ट्रोल करवाए और सारा ब्लेम अपनी गंदी बहन का उसके ऊपर डालने की कोशिश किया एक घटिया आदमी ने। और नीतू को देखो फिर भी सोच रही थी कि चलो गुस्से में बोल दिया होगा, लेकिन नीतू ने बहुत अच्छा फैसला लिया है उन लोगों से रिश्ता ख़त्म करने का। नीतू जैसी फ्रेंड भी किस्मत वालों को ही मिलती है सच में। भले ही उसने ब्लैकमेल होके या कोई भी रीज़न हो, उसने एक बात को अपने दिल में दबा के रखी, छुपा के रखी और इन लोगों ने इसको किस तरह का सिला दिए। और नीतू ने बोल दिए अब कि मेरा तिवारी फैमिली से कोई भी लेना देना नहीं है, कोई भी रिश्ता नहीं है। बहुत अच्छा फैसला था ये। और आगे बढ़ते हुए नीतू ने अपनी फ्रेंड मीशू को थैंक यू बोला और बताया कि वो बहुत बार मुझे बोली थी कि बाहर निकलो, डरो मत, सच बोलो, लेकिन बस ये सारा कुछ होना ही था। और उसने अपनी फ्रेंड को थैंक यू बोला और उसके बाद में उसने अलका के बारे में बोला कि ऐसी औरत, इस जैसी औरत बोलने की ज़रूरत नहीं है, ऐसे मत बोलो, क्योंकि अलका ने अपनी लाइफ में बोला था नीतू के लिए कि ऐसी औरतों को घर में नहीं घुसाना चाहिए, ये औरतें नमक हराम होती है। तो वो औरत का तो यार मैं बोलती हूँ नीतू को ना दिल पे लेना ही नहीं चाहिए, क्योंकि वो औरत ने सिर्फ और सिर्फ एक गेम खेली। उसने इस तरह से जताई कि मैं ना सब सुलह सफाइयाँ करा दूंगी, मैं सब ठीक करवा दूंगी, लेकिन वो मेन आग लगाने के लिए आई थी। और इसी बात के तरफ नीतू का भी इशारा था कि आप तो सब सही करवाने आई थी, लेकिन आपने ये देखो क्या करवा दिया। तो बिल्कुल उसने बल के और रायता फैला दिया और गंद करवा दिया वाईटी पे। और वो होती कौन है बोलने वाली, वो किसी की रिश्तेदार लगती है, वाईटी की जज लगी पड़ी है, जो वो बोलेंगी ऐसी औरतों को घर में नहीं घुसाना चाहिए। भाई जिसको तू सपोर्ट कर रही है ना, वो जगत दीदी और उसका फटीचर भाई, उन लोगों के जैसे सपोर्टरों की तुम लोगों को ज़रूरत है और तुम लोगों को ज़रूरत है उनकी सपोर्ट की। इतने तुम लोग घटिया लोग हैं तो थोड़ी सी ना हल्का शर्म कर ले। गलत को एक तो सपोर्ट करती है, ऊपर से जो लोगों ने मुंह बंद करके बैठे हैं उनको ट्रोल कर रही है। शर्म नहीं आई तुझे बुढ़ी घोड़ी। जिस तरह से नीतू को आगाह किया गया था ना कि ये हमारे साथ हुआ है, एक दिन तुम्हारे साथ भी होगा, तो बिल्कुल यही चीज़ है ना। मैं अलका के लिए बोलूँगी कि जिस तरह से ये लोग रोए हैं, ये लोगों ने माफिया मांगे हैं, ये लोगों को असर हुआ है ना अपनी दोस्ती का, उसी तरह से एक दिन अलका भी आएंगी वाईटी पे और वो भी आके उनकी जिनकी चाट रही है ना उनका सच बताएंगी और इन सब से माफ़ी मांगेंगी, क्योंकि वो भाई बहन इतने गिरे हुए हैं कि वो आपस में एक दूसरे को भी नहीं बकसते हैं। तो तू कौन से खेत की मूली है भाई, जब इतनी अच्छे अच्छे दोस्तों को उन लोगों ने नहीं छोड़े, भाई बहन के सैया बना ली उसने एक भाई को, तो सोचो कि वो अलका कौन से खेत की मूली है, उसको छोड़ देंगे क्या वो दोनों भाई बहन? तो तू भी ना वेट कर, तेरे साथ भी जरूर धोखा होगा। बाकी देखो मैं है ना किसी के भी तरफ नहीं हूँ, मैं किसी को भी सपोर्ट नहीं कर रही हूँ। जो अच्छा करेगा उसकी तारीफ होगी, जो गलत बोलेगा या झूठ बोलेगा या मैनिपुलेट करने की कोशिश करेगा, मतलब जिसकी जो बात रहेंगी ना मैं वही रखूंगी। हाँ मेरी अभी सिंपैथी, मेरा अभी थोड़ा सी झुकाव, अ, मनीषा के तरफ है क्योंकि उसके साथ में बहुत ज़्यादा गलत हुआ इसके लिए। बाकी मेरा झुकाव किसी की तरफ भी नहीं है। हाँ मैं इसके लिए Nitu को सपोर्ट दिखा रही हूँ और उसके फेवर में इसके लिए मैं बात कर रही हूँ ताकि उसको हिम्मत मिले और वो सारी सच्चाइयाँ सामने लेकर आए, इन भाई बहनों की या किसी की भी, हर किसी की सच्चाई ये सामने लेकर आए। तो आगे Nitu ने ये बोली कि मैं सौ सौ रुपया सोच समझ के खर्चा करती हूँ और जब हम घूमने गए हुए थे, अम्बाला गए हुए थे, वहाँ से फिर हम लोग मनाली गए हुए थे, तो सबने अपना अपना खर्चा किए थे और जाने के लिए मेरे पास में पैसा नहीं था। और फिर वहाँ पे इसने ये बोला, इसके भाई ने, कि आप चलो दीदी मैं हूँ, टेंशन मत लो। फिर वहाँ पे घूमना फिरना सब कुछ हो गया। उसके बाद में फिर इसको बोला गया Nitu को कि इतना इतना खर्चा हुआ है, तुम्हारे हिस्से में इतना आया, मुझे दो। और Nitu कहती है कि मुझे लेट पेमेंट मिलती है चौबीस पच्चीस छब्बीस तलक के। तो हाँ बहुत जने के साथ में ये होता है, यहाँ तलक के मेरे साथ भी होता है। मुझे भी इक्कीस बाईस को कभी भी पेमेंट नहीं मिली है, हमेशा पेमेंट पच्चीस छब्बीस को ही जाती है। अ, वो तो चलो हमारा तो चैनल भाई बहुत छोटा है, दो महीने में तीन महीने में एक बार पेमेंट आती है। कभी कभार ऐसा हो जाता है कि बैक टू बैक मंथ में आ जाती है, वरना इसी तरह से होता है। तो ये सारी बातें इसने बोली और फिर ये बोली कि हम लोग बहुत सोच समझ के खर्चा करते हैं, पैसे नहीं होते हैं। तो इनकी जितनी अच्छी व्यूज़ आते हैं ना, तो मुझे नहीं लगता है कि इनको ज़रूरत है किसी से पैसा लेने की या किसी से हेल्प लेने की या सौ रुपये भी सोच समझ के खर्चा करने की। नहीं, इतनी अच्छी इनकी पेमेंट तो आती होंगी कि इनको सोच समझ के खर्चा करने की ज़रूरत नहीं है। मतलब कि ये बात मुझे नहीं समझ आई कि Nitu ने ये झूठ क्यों बोली। ठीक हो गया। बाकी ये जो बात है ये घूमने फिरने वाली और अपने अपने खर्चे वाली, तो मेरे ख्याल से ये वही खर्चे का बता रही है जो खर्चे को लेके अ, Sachin ने बोला कि मैंने इन लोगों को अपने खर्चे पे बुलाया था, मैंने इनको घुमाया फिराया, हेलीकॉप्टर का टिकट का खाना पीना सारा कुछ खर्चा मैंने किया। मेरे ख्याल से ये वही वाले ट्रिप की बात कर रही है ना। अगर वाले ट्रिप की बात नहीं कर रही है तो प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। और अगर वही वाले ट्रिप की बात कर रही है तो फिर Sachin झूठ बोल रहा है कि मैंने सारा खर्चा किया, मैंने घुमाया फिराया, मैंने सारा कुछ किया। तो यहाँ पे फिर ये कैसे नीतू बोल रही है कि सबने अपना अपना खर्चा किया, किसी ने किसी का खर्चा नहीं किया। तो कौन सच बोल रहा है कौन झूठ बोल रहा है भाई समझ ही नहीं आ रहा है। वो भी इतना कॉन्फिडेंस से आके ये बात बोल के गया, नीतू भी इतना कॉन्फिडेंस से बोल रही है। नीतू की बात से कहीं से भी नहीं लग रहा है कि ये झूठ बोल रही है कि सबने अपना अपना खर्चा किया और मेरा खर्चा भी मैंने ही की। अच्छा, नीतू ने फिर आगे ये बताई कि इसको फोर्स किया गया कि नहीं अभी के अभी पैसे देने होंगे। नीतू ने बोली मैं एक दो दिन के बाद दूंगी, तो इसको बोला गया अभी के अभी ही पैसा देना होगा। फिर नीतू थोड़ी सी घबरा गई और थोड़ा सी सोचने लगी। तो उतने में फिर इसकी जो फ्रेंड है उसने इसके कंधे पे हाथ रखी, पूछी क्या हो गया, तो इसने बोली कि नहीं कुछ नहीं, बस पेमेंट की वजह से थोड़ा सी अटक गई हूँ। तो फिर उसने इसके हाथ में पैसा रखी और इसने उसको पैसा दे दी। और फिर बाद में जब इसकी पेमेंट आई तो इसने अपनी फ्रेंड को वापस कर दी। और उनका नाम इसने मिशु रोशन बताई है। तो उससे इसको एक परसेंट की भी उम्मीद नहीं थी, फिर भी वो औरत ने आके टाइम पे इसकी हेल्प कर दी और अब ये उसकी बहुत ज़्यादा तारीफ़ कर रही है। भाई ये वाईटी का ना माहौल ही ऐसा है, एक बुरा होता है एक अच्छा हो जाता है, फिर वो बुरा होता है तो दूसरा अच्छा हो जाता है, वो बुरा होता है वो अच्छा हो जाता है। ये वाईटी का ना ये गेम है और सभी के साथ में ये होता है। और बाकी एक बात और बोलना चाहूँगी नीतू को लेके कि नीतू जितनी भी बातें कर रही थी ना तो उसके अंदर है ना मुझे कहीं ना कहीं एक्टिंग भी नज़र आ रही थी कि नीतू है ना थोड़ा सी ओवर एक्टिंग करके बात कर रही है। लेकिन चलो जो भी है, अब जब किसी ने वीडियो बनाया और नीतू की ट्रोलिंग रुकवाए, जबकि बहुत ज़्यादा ट्रोलिंग हो रही थी नीतू की, तो इसकी ट्रोलिंग रुकवाई गई और बोला गया कि भाई आप लोग उसकी ट्रोलिंग मत करो, वो बताएंगी सच बताएंगी, आप लोग सपोर्ट करो। तो जाके फिर ये मतलब शांत हुई और फिर अब आके ये एक दो सच बताई है इस वीडियो में। लेकिन एक्टिंग मुझे कहीं ना कहीं नीतू की लगी है कि वो एक्टिंग कर रही है, हाथ को ऐसा करना, टन से पैसे आ गए और मेरी तो किस्मत ख़राब है और खूब एक्टिंग कर करके, भाई ये सब बातें है ना ऑडियंस को है ना सब समझ में आ जाती है। तो यहाँ पे फिर वही बात आ जाती है कि अब नीतू कितना सच बोल रही है कितना झूठ बोल रही है और Sachin ने कितना सच बोला कितना झूठ बोला। तो यहाँ पे वही है भाई, प्रूफ आ जाए ना तो ज़्यादा मजा आएगी, पता चलेगा कि कौन सच्चा है कौन झूठा है।
बाकी नीतू को ऐसे एक्टिंग वगैरह करके है ना बातें करने की ज़रूरत नहीं है और सिंपैथी तो बिल्कुल भी नहीं लेना चाहिए, क्योंकि अच्छे खासे व्यूज़ आते हैं, इंस्टा से भी अच्छे खासी अर्निंग हो रही है। फिर आके ये बोलना कि पैसे की प्रॉब्लम थी, पैसा नहीं आया था, पैसा नहीं था, सौ रुपया भी सोच समझ के खर्चा करना पड़ता है। तो ये सारी बातें मुझे नहीं समझ आई कि क्यों बोली गई है, किस लिए, क्यों चाहिए सिंपैथी। खैर बाकी नीतू ने ये भी बोली कि एंड में जाके वीडियो के इसने ये भी बोली कि मेरे हस्बैंड को इस बारे में कुछ भी नहीं पता है, तो प्लीज़ मेरे हस्बैंड को कोई कुछ मत बोलना। तो बिल्कुल यार, इसके हस्बैंड ना ही तो ये मैटर में है, ना ही उसका नाम आया है, तो मेरा नहीं ख्याल कि नीतू के हस्बैंड को कोई कुछ बोले। तो इस बात के ऊपर तो मैं भी एग्री करती हूँ कि नीतू के हस्बैंड को कोई कुछ ना बोले। बाकी नीतू अब कहीं और से निकल के कहीं और घुसने की कोशिश कर रही है। तो वाईटी पे अगर के इज्जत से चलना है, इज्जत बनाए रखनी है ना, तो अकेले चलना चाहिए। झुंड में चलने से, ग्रुप बनाने से और एक दूसरे के अंदर घुसने से, एक दूसरे का सहारा लेने से ना हमेशा ही यही होता है। कोई ना कोई किसी ना किसी को गंदा कर रहा होता है, कोई ना कोई किसी ना किसी के प्रूफ जमा कर रहा होता है। अब नीतू ने इससे पहले वाली वीडियो में बोली थी कि मेरे पास में कोई भी प्रूफ नहीं है, कोई चीज़ नहीं है, लेकिन अब जो इसके साथ हुआ है ना, तो अब ये भी ना दोस्तों के भी प्रूफ रखने लग जाएंगी, क्योंकि इतना तो इसके अंदर आ गया है कि पता नहीं चलता भाई दोस्त भाई कब पलट जाए, कब धोखा दे दे। तो दोस्ती में रह के जो वॉइसें हो रही है, जो कॉल हो रही है, जो चीज़ें इधर से उधर दी जा रही है, तो दोस्ती में भी अब उसको सेव करके रखो कि कल को कहाँ पे कब धोखा मिल जाए और वो पब्लिक करना पड़े। तो अब इतना तो ये भी करेंगी मुझे लगता है। बाकी भाई अकेले चलो, अपना काम, तुम्हारे काम से लोग तुम्हें पसंद करते हैं, ना कि एक दूसरे के अंदर घुसने से, गंदगियां करने से पसंद करते हैं। तो नीतू बहुत अच्छी क्रिएटर है, बहुत अच्छा काम है उसका। तो मैं तो यही बोलूँगी नीतू के लिए कि नीतू को अकेले चलना चाहिए, अपना काम करना चाहिए और ये सब चपेड़ों से, झमेलों से बाहर निकलना चाहिए। बाकी आप लोगों की क्या राय है प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताना, और जो लोग भी न्यू है चैनल को सब्सक्राइब करके जाना, और वीडियो कैसी लगी ये भी कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आएंगी तो लाइक और शेयर भी कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।